स्वागत है आप सबका अपना चैनल MSGIL infotainment में आज हम आपको श्वी गुरु नानक देव जी की साकी सुनाएंगे न कोई हिंदू और न कोई मुसल्मान जब गुरु नानक जी बेन नदी में गायब होने के बाद फिर से प्रकट हुए तो गुरु साहिब ने घोषना की कोई हिंदू नहीं है और कोई मुसल्मान नहीं है जिसका अर्थ है कि लोगों के बीच कोई अंतर नहीं था हालां कि कुछ लोग व्याख्या करते हैं कि हिंदू और मुसलिम दोनों अपने सिध्धानतों को भूल गए थे ये बात फैल गई कि गुरु नानक फिर से प्रकट हुए है इस घोषना ने नवाब दौलत खान और उनके काजी को भैभीत कर दिया नवाब ने गुरु से यह बताने को कहा कि क्या उनका काजी सच्चा मुसल्मान नहीं था गुरु जी ने एक सच्चे मुसल्मान के लक्षन बताए वह जो अपने विश्वास में दृढ है उसे मुसल्मान कहलाने का अधिकार है उसके कार्य पैगंबर में उसकी आस्था के अनुरूप होने चाहिए उसे अपने हृदे से अभिमान और लालच को साफ करना होगा जो धोखे बाजों से परेशान नहीं जीवन और मृत्यू भगवान की इच्छा से समर्पित कर दिया हो उसे करता के रूप में जानता हो स्वयम को स्वयम से मुक्त करें और सभी प्राणियों के प्रति दयालू रहो है नानक ऐसा व्यक्ति स्वयम को मुसल्मान कह सकता है तब नवाब ने गुरू जी से पूछा यदि हिंदूओं और मुसल्मानों के बीच कोई अंतर नहीं है तो आप हमारी नमाज मुसल्म प्रार्थना में शामिल क्यों नहीं होते गुरू जी उनके साथ मस्जिद में उनकी प्रार्थना में भाग लेने के लिए सहमत हुए जहां काजी ने नमाज का नित्रित्व किया जब नमाज अदा की गई तो काजी और नवाब दोनों खड़े हुए घुटने टेके और प्रार्थना में जुके लेकिन गुरू जी खड़े रहे नमाज खत्म होने के बाद काजी ने कहा तुमने नमाज में हिस्सा क्यों नहीं लिया गुरू जी ने उत्तर दिया मैंने प्रार्थना में भाग लिया लेकिन तुम दोनों ने नहीं फिर उन्होंने समझाया जब काजी ने सेवा की तो उन्हें याद आया कि उनके आंगन में एक कुआ था और उनका मन इस आशनका से भर गया कि कहीं उनका नवजात बच्छडा कुए में न गिर जाए इसलिए काजी के मन में यह बात नहीं थी प्रार्थना में उपस्थित थे इसके अलावा जब नवजा प्रार्थना करने का नाटक कर रहे थे तो उनका मन काबुल में घोड़े खरीदने पर केंद्रित था दोनोंने गुरू जी के कथनों की सत्यता को स्वीकार किया और नवजाब ने काजी से जोड़ से चिल्ला कर कहा क्या आप खुदा भगवान को नानक के माध्यम से हमसे बात करते हुए नहीं देख सकते मुसल्मान दिन में पांच अलग अलग समय पर पांच नमाज पढ़ते हैं गुरू ने नमाज का अर्थ और गुन बताया आप दिन में पांच बार, पांच प्रार्थनाएं कहते हैं, पांच अलग अलग नामों से, परंतु यदि सत्य तुम्हारी पहली प्रार्थना हो, इमानदारी से अपनी दैनिक जीविका कमाने वाला दूसरा, भगवान के नाम पर देने वाला तीसरा, आपकी चौथी प्रार हे नानक एक आदमी हर समय जूठा समझा जाता है। गुरू नानक जी ने कभी भी मुसल्मानों या हिंदूों से भगवान से जुड़ने के लिए उनके शिश्य बनने के लिए नहीं कहा। इसके बजाए गुरु नानक जी ने मोक्ष पाने के लिए मुसल्मानों को सच्चा मुसल्मान बनने और हिंदूओं को सच्चा हिंदू बनने के लिए कहा। धन्श्वी गुरु नानक देव जी, वहां से गुरु जी सिंध की ओर चले गए, अपना कीम्ती समय निकाल कर साखी सुनने के लिए सभी प्रियम मित्रों को धन्यवाद, और अधिक सिक हैतिहासिक साखियां सुनने के लिए हमारे साथ बने रहें। वहेगुरु जी दाखाल साश्वी वहेगुरु जी दीफत है।